नमस्कार दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गूगल अकाउंट को प्रमनेंट डिलीट कैसे करें जी हाँ दोस्तो आप अपने गूगल आईडी को पूरी तरह से हटाना चाते हैं गूगल के सर्वर से या फिर आपको अपने गूगल आईडी को पूरी तरह से डिलीट करना है हमेशा के लिए तो किस प्रकार करोगे चलिए जानते हैं इस वीडियो में तो सबसे पहले दोस्तो आपको उस गूगल अकाउंट को साइन इन कर लेना है अपने मूगल फोन में यानि कि आपको उसको लोगिन कर लेना अपने मूगाईल फोन में और उसके बाद आप उस मूगाईल फोन की सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद दोस्तो आपको यहां पर गूगल का बटन दिखाई देगा ठीके दोस्तों जैसे आप manage your google account वाले बटन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर यह कुछ ऐसा interface दिखाईदागा आप इस जगा जाओगो अब आपको यहाँ पर data and privacy बटन पर क्लिक करना है ठीके दोस्तों जैसे data and privacy बटन पर क्लिक करोगे तो मैं आपको एक बात बताना च जब हमें google account को permanent delete करना है तो पहले हम google service को यहाँ से हटा देते हैं ताकि हमारे पास कोई google की कोई service इस account पर बाकी ना रहे तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर google service को हटाएंगे उसके बाद इस google account इसको permanent delete करेंगे तो google service को अटाने के लिए दोस्तों आपको data and privacy के अंदर नीचे एक बटन दिखाए देगा delete google service ठीक है दोस्तों यहाँ पर देखिए यह रहा delete a google service आपको पहले इस बटन पर क्लिक करना है ठीक है दोस्तों इस बटन पर क्लिक करने गवाद आप देख सकते हैं आपके google account के साथ कौन कौन सी service जूड़ी हुई है तो यहाँ पर आप से आपक आपको google account का password डालना होगा जो आपका इस google account का password है अब आपको next बटन पर क्लिक करना है next बटन पर क्लिक करने गवाद दोस्तों आपका mobile नंबर से जो इस google account के साथ जो mobile नंबर जुड़ा हुआ है उसके उपर एक OTPI है आपको उस OTP को यहाँ पर डालना होगा ठीक है दोस् दोस्तों आपके सामने इस अकाउंट से जुड़ी होई जितनी भी सर्विस है गूगल के दुबारा वो आपको यहां पर देखने को मिल जाई जिसे जीमेल यूटूब डाउनलोड यूड डाटा ठीक है दोस्तों आपको डाउनलोड यूड डाटा के जूरत नहीं है आपको यहां पर यूटूब को डिलीट करना है क्योंकि हो सकता है आपने वहां पर कोई चैनल बनाया हो ठीक है और आपकी जीमेल आइडी जो दो यहां पर सर्विस आपको दिखाई देगी जो भी आपको सर्विस यहां पर दिखाई दे आपको उन सभी सर्विस को यहां से यह डि के उपर दोनों पे टिक करना है टिक करने के वाद आपको delete my content पे click कर देना है ठीक है दोस्तों ये एक बहुत में इनको बता रहा हूँ कि मैं मेरा account permanent delete करना चाता हूँ इसलिए मेरे youtube पे जो भी system है उसको permanent delete कर दीजिए तो अब आपको यहां पर आपकी Gmail ID है जो आप Gmail ID permanent delete करना चाते हो उस Google account को यहां पर type करना होगा ठीक है दोस्तों ठीक इसके उपर आपको दिखाई देगा उस Google account का नाम ठीक आपको उसी को देखकर यहां पर type कर देना है टाइप करने तो आपके इस account से जुड़े वे जितने भी जो भी service है Google की वो पूरी यहां पर delete हो चुकी है ठीक है दोस्तों जितनी भी service है वो सारी सारी यहां से हट चुकी है अब आपको थोड़ा बेक करना है उपर वाले बटन पर क्लिक करना है बेक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहां पर नीचे बिल्कुल नीचे की तरह एक बटन दिखाए देगा delete ठीक है दोस्तों सबसे नीचे देखी यहां पर delete my Google account आपको इस बटन पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा इस page को स्क्रोल करना है स्क्रोल करने के बाद दोस्तों दोस्तों आपको इस डिलीट अकाउंट बटन पर क्लिक कर देना है जैसे डिलीट करोगे तो दोस्तों आपका Google account हमेशा के लिए यहां से डिलीट हो जाएगा अब आपको यहां पर Google बोल रहा है अगर आपको इस अकाउंट को रिकावर करना है तो आप इस पर टिक करके या क्लिक करके अपने अकाउंट को रिकावर कर सकते हैं अगर आपने गलती से डिलीट कर दिये इस परकार से दोस्तों आप अपने Google account को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं यानि कि पर्मानेंट डिलीट कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को देखकर अगर आप अपना Google account प झाल झाल